शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। आज 19 जनवरी 2024 के साकार मधुर महावाक्य हैं। हम सब शुक्रिया दिवस पर जगत नियंता का दिल से शुक्रिया करते हैं, जिन्होंने हमें सदा खुश रहना सिखाया, खुशियाँ बांटना सिखाया। खुशियों का सागर बाबा पल पल हमें खुश देखना चाहते हैं। जो खुश रहते हैं वही खुश नसीब हैं। खुश नसीब बनने के लिए सदा विचार सागर मंथन करते रहो। इस ड्रामा को अच्छी रीति समझो। जो खुश मिजाज बच्चे हैं वो अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करते हैं। हम शुक्रिया करते हैं बाबा का, जिन्होंने हमें बोल की इकोनॉमी करना सिखाया। एक एक बोल महावाक्य हो। जितना जितना बोल पर अटेंशन होगा, बोल की वैल्यू को समझेंगे, उतना अन्य आत्माएँ भी आपको सम्मान देंगी। जिनको बोल का महत्व है वो अपने बोल से भी सबको सुख देते हैं। किसी के लिए भी ऐसे शब्द नहीं बोलेंगे जिससे किसी को दुख पहुंचे। बचत के अवतार बनना है। हर बोल की वैल्यू समझते हुए आवश्यकता पड़ने पर ही बोलना है। गलत बोलने से चुप रहना ज्यादा अच्छा है। याद दिलाया बाबा ने कि आप इस चौरासी के चक्र को याद करो, कैसे आपने चौरासी जन्म लिए, इसको एक कहानी के रूप में याद करो। ये वो कहानी है जो आपकी स्वयं की है कि हम क्या थे और क्या बन गए। फिर से बाबा नर से नारायण बनने की कथा सुना रहे हैं। ये कहानी भी है जिससे तुम बच्चे फिर से मानव से देव बन जाते हो। एम ऑब्जेक्ट सामने है, इसे देखते ही बेहद खुशी होनी चाहिए कि हम यहाँ आए ही हैं मनुष्य से देवता बनने के लिए। चलते फिरते भी एक बाबा को याद करना है। माया इसमें बहुत अपोजिशन करती है, याद में नहीं रहने देती है। याद में रहना और दूसरों को बाबा की याद दिलाना, खुश रहना, दूसरों को खुशियां बांटना, यही अपने ऊपर कृपा करना है। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे सदा खुशी में रहो, दूसरों को खुशी दिलाओ, ये है सब पर कृपा करना। खुशी में रहो, दूसरों को खुशी दिलाओ, यही है सब पे कृपा करना। किसी को भी रास्ता बताना सबसे बड़ा पुण्य है। किसी को भी रास्ता बताना सबसे बड़ा पुण्य है। क्वेश्चन है, सदा खुश मिजाज कौन रह सकता है? खुश मिजाज बनने का साधन क्या है?
सदा खुश मिजाज कौन रह सकता है? खुश मिजाज बनने का साधन क्या है? सदा खुश मिजाज वो ही रह सकते जो ज्ञान में बहुत होशियार हैं, जो ड्रामा को कहानी की तरह से जानते हैं, सिमरन करते हैं। खुश मिजाज बनने के लिए सदा बाबा की श्रीमत पर चलते रहो। अपने को आत्मा समझो, बाबा जो समझाते हैं उसका अच्छी तरह से मंथन करो। विचार सागर मंथन करते करते खुश मिजाज बन जाएंगे। सदा खुश मिजाज वो ही रह सकते हैं जो ज्ञान में बहुत होशियार हैं, जो ड्रामा को कहानी की तरह से जानते हैं, सिमरन करते हैं। खुश मिजाज बनने के लिए सदा बाबा की श्रीमत पर चलते रहो। अपने को आत्मा समझो, बाबा जो समझाते हैं अच्छी तरह से विचार सागर मंथन करो। विचार सागर मंथन करते करते खुश मिजाज बन जाएंगे। ओम शांति। रूहानी बाप रूहानी बच्चों के साथ रू रूहान कर रहे हैं। ये तो आत्माएं जानती हैं, एक ही हमारा बाप है, शिक्षा देते हैं। टीचर का काम है शिक्षा देना, गुरु का काम है मंजिल बताना। मंजिल को बच्चे समझ गए। मुक्ति जीवन मुक्ति के लिए याद की यात्रा बिल्कुल जरूरी है। है दोनों सहज। चौरासी जन्मों का चक्र भी फिरता रहता है। याद रहना चाहिए ये हमारा चौरासी का चक्र पूरा हुआ, अब वापस जाना है। परंतु पाप आत्माएं मुक्ति जीवन मुक्ति में वापस जा नहीं सकती। ऐसे से विचार सागर मंथन करना है। जो करेंगे सो पाएंगे, खुशी में भी वही आएंगे और दूसरों को भी खुशी में वही लाएंगे। औरों पर भी कृपा करनी है रास्ता बताने की। तुम बच्चे जानते हो ये पुरुषोत्तम संगम युग है। ये भी कोई को याद रहता है, कोई को नहीं। ये याद रखना, ये पुरुषोत्तम संगम युग है, चढ़ती कला का युग, कल्याणकारी युग। ये भी किसी किसी को याद रहता है, किसी किसी को नहीं, भूल जाता है। ये भी याद रहे तो खुशी का पारा चढ़ा रहे। बाप टीचर गुरु के रूप में याद रहे तो खुशी का पारा चढ़ा रहे। परंतु चलते चलते कुछ रोला पड़ जाता है। जैसे पहाड़ों पर नीचे ऊपर चढ़ना होता है, वैसे बच्चों की अवस्था भी ऐसे होती है। कोई बहुत ऊंच चढ़ते हैं फिर गिरते हैं, तो आगे से भी जास्ती गिर पड़ते, की कमाई चट हो जाती है। भले कितना भी दान पुण्य करते हैं, परंतु फिर पुण्य करते करते अगर पाप करने लग जाते हैं तो सब पुण्य खत्म हो जाते हैं। सबसे बड़ा पुण्य है बाबा को याद करना। याद से पुण्य आत्मा बनेंगे।
याद से पुण्य आत्मा बनेंगे। अगर संग के रंग से भूल ही भूल करते जाएं तो आगे से भी जास्ती नीचे गिर जाते, फिर वो खाता जमा नहीं होगा, घाटा हो जाएगा। पाप का काम करने से ना हो जाता है, घाटा हो जाता है, बहुत पाप का खाता चढ़ जाता, मुरादी संभाली जाती है ना। बाबा कहते तुम्हारा खाता पुण्य का था, पाप करने से सौ गुना हो जाता है और ही घाटे में आ जाएगा। पाप भी कोई बहुत बड़ा कोई हल्का होता है, काम है बहुत कड़ा, क्रोध है सेकंड, लोभ उससे कम, सबसे जास्ती कामवश होने से जो जमा हुआ वो ना हो जाता है, फायदे के बदले नुकसान हो जाता है। सतगुरु का निंदक ठोर ना पाए, बाप का बनकर फिर छोड़ देते हैं। क्या कारण हुआ? अक्सर करके काम की चोट लगती है, ये कड़ा दुश्मन है, उसका बुत बनाकर जलाते, क्रोध लोभ का भूत नहीं बनाएंगे। काम पर ही पूरी जीत पानी है, तब जगत जीत बनेंगे। काम पर जीत पाएंगे, कामनाओं पर जीत पाएंगे, तब जगत जीत बनेंगे। बुलाते भी हैं, हम जो रावण राज्य में पतित बने, हमें आकर पावन बनाओ। गाते सब हैं पतित पावन, हे पतितों को पावन बनाने वाले सीताओं के राम आओ, परंतु अर्थ नहीं समझते। ये भी जानते बाप जरूर नई दुनिया स्थापन करने आएंगे, परंतु बहुत टाइम देने से घोर अंधियारा हो गया। ज्ञान और अज्ञान है, अज्ञान है भक्ति, जिसकी पूजा करते उनको जानते नहीं, तो उनके पास पहुंचेंगे कैसे? इसलिए दान पुण्य आदि निष्फल हो जाता, करके कुछ अल्पकाल के लिए कागविष्टा के समान सुख मिलता, बाकी तो दुख ही दुख है। बाबा कहते माँ में कम याद करो तो सारे दुख दूर हो जाएंगे। माँ में कम याद करो तो सारे दुख दूर हो जाएंगे। अब देखना हम कितना याद करते हैं, जो पुराना खाता खत्म हो नया जमा हो, कोई तो कुछ भी जमा नहीं करते। सारा मदार है याद पर। याद बिगर पाप कैसे मिटे अथवा करें, याद के बिना पाप कैसे मिटेंगे? पाप तो बहुत है जन्म जन्मांतर के। इस जन्म की जीवन कहानी सुनाने से कोई जन्म जन्मांतर के पाप कट नहीं जाएंगे, सिर्फ इस जन्म की हलकाई हो जाती है। बाकी तो मेहनत बहुत करनी है। इतने जन्मों का जो हिसाब किताब है वो योग से ही चुकतू होना है। विचार सागर मंथन करना चाहिए, हमारा योग कितना है, हमारा जन्म सतयुग के आदि में हो सकेगा। चेक करना है मेरा कैसा पुरुषार्थ है, क्या मेरा जन्म सतयुग के आदि में हो सकेगा। जो बहुत पुरुषार्थ करेंगे वो सतयुग के आदि में जन्म लेंगे, वो छिपे नहीं रह सकते। सब तो सतयुग में नहीं आएंगे, पिछाड़ी में जाकर थोड़ा पद पाते हैं।
अगर पहले आते भी हैं तो नौकरी करते हैं, ये तो कॉमन बात है समझने की। इसलिए बाबा को बहुत याद करना है। जानते हो हम नई दुनिया के लिए विश्व का मालिक बनने आए हैं। जो याद करेंगे उन्हें जरूर खुशी रहेगी। जो याद करेंगे बाबा को उन्हें जरूर खुशी रहेगी। अगर राजा बनना है तो प्रजा भी बनानी पड़े, नहीं तो कैसे समझेंगे कि हम राजा बनने वाले हैं। जो सेंटर खोलते हैं, सर्विस करते हैं, उनकी भी कमाई होती, उनको भी बहुत फायदा मिलता, उनको भी उजूरा मिल जाता। कोई तीन चार सेंटर खोलते हैं, जो जो करते हैं उसका हिस्सा तो आता है ना। मिलकर माया के दुख का छप्पर उठाते हैं तो इसमें कंधा सब देते हैं। मिलकर के दुख का छप्पर उठाते हैं तो बाबा ने कहा सब मिलकर कंधा देते हैं, सहयोग देते हैं तो उसका उजूरा मिलता है। जो बहुतों को रास्ता बताते, जितनी मेहनत करते हैं उतना ऊंच पद पाते, उनको खुशी बहुत होती है। दिल जानती है हमने कितनों को रास्ता बताया, कितनों का उद्धार किया। सब कुछ करने का समय तो यही है ना, अपना परिवर्तन करने का समय, दूसरों को रास्ता दिखाने का समय यही है ना। खान पान तो सबको मिलता ही है, कोई तो कुछ भी काम नहीं करते। जैसे मम्मा ने कितनी सर्विस की, सर्विस से उनका बहुत कल्याण हो गया। इसमें सर्विस बहुत चाहिए, योग की भी सर्विस है, कितने डीप डायरेक्शन मिलते। अब आगे चलकर क्या-क्या पॉइंट्स निकलेंगी, दिन प्रतिदिन उन्नति होती जाएगी, नई नई पॉइंट्स निकलेंगी। जो सर्विस में तत्पर रहते हैं वो झट पकड़ लेते, जो सर्विस नहीं करते उनकी बुद्धि में कुछ भी बैठेगा नहीं। बिंदी रूप कैसे समझे? तुम कोई से पूछो आत्मा कितनी बड़ी है, आत्मा का देश काल बताओ तो कभी नहीं बता सकेंगे। मनुष्य परमात्मा का नाम रूप देश काल पूछते हैं, तुम आत्मा का पूछो तो मूंझ जाएँगे, किसको भी मालूम नहीं। आत्मा इतनी छोटी बिंदी है और उसमें इतना पार्ट भरा हुआ है। यहाँ भी बहुत है जो आत्मा परमात्मा को जानते ही नहीं, सिर्फ विकारों का संन्यास किया, वो भी कमाल है। सन्यासियों का धर्म अलग है, ये ज्ञान तुम्हारे लिए है। बाबा समझाते तुम पवित्र थे, फिर अपवित्र बन गए, फिर पवित्र बनना है। तुम ही चौरासी का चक्कर लगाते हो, दुनिया में जरा भी इन बातों को नहीं जानते। ज्ञान अलग, भक्ति अलग है। ज्ञान चढ़ाता है, भक्ति गिराती है, तो रात दिन का फर्क है। मनुष्य भले कितना अपने को वेदों शास्त्रों की अथॉरिटी समझते, परंतु जानते कुछ नहीं। तुम्हें अब मालूम पड़ा तुम्हारे में भी नंबरवार है। भूलने के कारण खुशी गुम होती है, नहीं तो अथाह खुशी होनी चाहिए। भूलने के कारण खुशी गुम होती है, तुम्हें अथाह खुशी होनी चाहिए। बाबा से तुमको ये वर्षा मिल रहा है। बाबा साक्षात्कार करा देते, परंतु साक्षात्कार किया, श्रीमत पर नहीं चले तो फायदा ही क्या।
बाप को दुख में सिमरन करते, बाबा को कहते लिबरेटर, हे राम, हे प्रभु कहते हैं, परंतु वो है कौन? कोई भी नहीं जानते। भक्ति में कोई ऐसे नहीं कहते कि अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, बिल्कुल नहीं। अगर कहते होते तो परंपरा चलाता। भक्ति तो चली आती है, भक्ति अथाह है, ज्ञान है एक। मनुष्य समझते भक्ति से भगवान मिलेगा, लेकिन कब और कैसे ये बात वो नहीं जानते। भक्ति कब शुरू होती, कौन जास्ती भक्ति करते हैं, कोई नहीं जानते। क्या इतना चालीस हजार वर्ष और भक्ति करते रहेंगे? एक तरफ मनुष्य भक्ति कर रहे हैं, दूसरी तरफ तुम ज्ञान पा रहे हो। मनुष्यों से कितना माथा मारना पड़ता, इतनी प्रदर्शनी करते हो, फिर भी कोर्टों में कोई निकलते हैं। जब प्रदर्शनी लगाते हैं तो बाबा ने कहा कितने लोग देखने आते हैं, उसमें से कोर्स कितने कम लोग करते हैं, टिकते फिर कितने कम हैं। बाबा ने कहा कोर्टों में कोई निकलते हैं, कितनों को आप समान बनाकर ले जाते। सच्चे सच्चे ब्राह्मण कितने हैं ये हिसाब अभी नहीं निकाल सकते। वो झूठे भी हैं। ब्राह्मण लोग कथा सुनाते हैं, बाबा गीता की कथा सुनाते, तुम भी सुनाते हो, यथा बाबा तथा बच्चे। बच्चों का काम है सच्ची सच्ची गीता सुनना। शास्त्र तो सबके हैं, वास्तव में जो भी शास्त्र आदि हैं वो सब है भक्ति मार्ग के ज्ञान का पुस्तक। एक है वो है भक्ति के, या है ज्ञान का पुस्तक। गीता है माई बाप, बाबा आकर सबकी सदगति करते हैं। मनुष्य फिर ऐसे बाप की ग्लानि करते। शिव बाबा की जयंती हीरे तुल्य है, ऊंच ते ऊंच भगवान सदगति दाता है। बाकी और किसी की महिमा कैसे हो सकती? देवताओं की महिमा करते हैं, परंतु देवता बनाने वाला एक बाप है। हमारा कंस्ट्रक्शन भी होता है, डिस्ट्रक्शन भी होता है, रचनात्मक कार्य भी होता है, साथ साथ अपनी कमी कमजोरियों को मिटाने का ये कार्य भी होता। बहुत है जो कुछ समझा नहीं सकते तो स्थूल काम करो। अगर यज्ञ सेवा करते हैं उससे भी उन्नति होती है। अगर कोई मुख से ज्ञान नहीं सुना सकते तो यज्ञ की स्थूल सेवा करो। मिलिट्री में सब काम करने वाले होते, कहा भी जाता पढ़े के आगे अनपढ़े को भरी ढोनी पड़े। मम्मा बाबा जो करते हैं उनसे सीखो, तुम भी समझ सकते हो अनन्य बच्चे कौन हैं। बाबा से पूछेंगे तो बाबा भी नाम बताएंगे, फलाने को फॉलो करो। जो सर्विसेबल नहीं वो औरों को क्या सिखाएंगे, जो सर्विसेबल नहीं वो औरों को क्या सिखाएंगे, और ही टाइम वेस्ट कर देंगे। बाबा समझाते अपनी उन्नति करना चाहते हो तो यहाँ कर सकते हो। चित्र रखे हैं, हमने चौरासी जन्म कैसे लिए, अब ये समझा तो दूसरों को समझाओ। कितना सहज है ये बनना है। कल इनकी भक्ति करते थे, आज नहीं। नॉलेज मिल गई, ऐसे बहुत आकर नॉलेज लेंगे।
जितना तुम सेंटरों का जास्ती घेराव डालेंगे, बहुत आकर समझेंगे। सुनने से उन्हें खुशी का पारा चढ़ जाएगा। नर से नारायण बनना है। सच्ची सत्य नारायण की कथा भी है। भक्ति से नीचे आते जाते उन्हें पता ही नहीं पड़ता ज्ञान क्या चीज है। तुम्हें बेहद का बाप यथार्थ समझाते हैं। शिव बाबा आते हैं, हर बात को यथार्थ समझाते। बाबा कहते, कल तुम्हें राजाई दी थी, फिर तुमने राजाई कहाँ गवाई? ये तो खुद जानते हैं, तो खेल है। एक ही बाप है जो सारे खेल का राज बताते हैं। हम कहते बाबा आप बांधेले हो ड्रामा में, आपको आना ही पड़े। पति दुनिया पतित शरीर में ईश्वर की बहुत महिमा करते हैं। बच्चे कहेंगे बाबा हमने आपको बुलाया, आपको आना ही पड़ा हमारी सर्विस करने के लिए अथवा पतित को पावन बनाने के लिए। कल्प कल्प हमें देवता बनाकर आप चले जाते हो, कल्प कल्प आते हो, हमें देवता बनाकर चले जाते हो। ये जैसे कहानी है, जो होशियार हैं उनके लिए कहानी है। तुम बच्चों को खुश मिजाज होना चाहिए। बाबा भी ड्रामा अनुसार सर्वेंट बना। बाबा कहते मेरी मत पे चलो, अपने को आत्मा समझो। करेंगे कुछ सेकंड अभ्यास। मैं मस्तक मणि हूं जिसकी चमक दूर दूर तक जा रही है। सबको भी बिंदु आत्मा देखें, सब बहुत सुंदर पार्ट बजा रहे। Practice practice and practice. बाबा ने कहा तुम बच्चों को पहले अपने को आत्मा समझना है, देह अभिमान छोड़ना है। तुम बच्चों को ये अभ्यास करना है। नई दुनिया में तुम्हें नया शरीर मिलेगा। बाबा जो समझाते उसको अच्छी तरह से मंथन करो। बुद्धि से समझते हैं हम आए हैं ये बनने के लिए। एम ऑब्जेक्ट सामने है। भगवान उवाच, वो लोग भगवान को मनुष्य समझ लेते या निराकार कहते। तुम आत्माएं सब निराकारी हो, शरीर लेकर पार्ट बजाती हो। बाबा भी पार्ट बजाते हैं। जो अच्छी सर्विस करेंगे उनको ही निश्चय होगा कि माला का दाना अवश्य बनेंगे। जो अच्छी सर्विस करते हैं उनको निश्चय होगा हम माला का दाना अवश्य बनेंगे। नर से नारायण बनना है। भगवान पढ़ाते हैं तो अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए। स्वयं भगवान पढ़ाते हैं, अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए। परंतु माया का अपोजिशन बहुत होता है। माया तूफानों में ले आती है। माया का काम क्या है? तूफानों में ले आना। बहुत विरोध होता है, माया आगे नहीं बढ़ने देती। तुम बच्चों को माया से डरना नहीं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, विचार सागर मंथन कर अपार खुशी का अनुभव करना है। औरों को भी रास्ता बताने की कृपा करनी है। संग के रंग में आके कोई पाप नहीं करना। माया के दुखों का छप्पर उठाने के लिए मिलकर के कंधा देना है। सेंटर खोल अनेकों के कल्याण के निमित्त बनना है। विचार सागर मंथन कर अपार खुशी का अनुभव करना है। औरों को भी रास्ता बताने की कृपा करनी है। संग के रंग में आकर कोई भी पाप कर्म नहीं करना। माया के दुखों का छप्पर उठाने के लिए मिलकर के कंधा देना है। सेंटर्स खोल अनेकों के कल्याण के निमित्त बनना है। वरदान है अपने बोल की वैल्यू को समझ उसकी इकोनॉमी करने वाले महान आत्मा भव। अपने बोल की वैल्यू को समझ उसकी इकोनॉमी करने वाले महान आत्मा भव। जैसे महान आत्माओं को कहते हैं सत्यवचन महाराज। क्या कहते हैं? सत्यवचन महाराज। तो आपके बोल सदा सत्यवचन। सत्यवचन का अर्थ क्या है? कोई ना कोई प्राप्ति कराने वाले वचन हो। ब्राह्मणों के मुख से कभी किसी को श्रापित करने वाले बोल नहीं निकलने चाहिए। इसलिए युक्ति युक्त बोलो, काम का बोलो। युक्ति युक्त बोलो, काम का बोलो। बोल की वैल्यू को समझो। शुभ शब्द, सुख देने वाले शब्द बोलो। हंसी मजाक के बोल नहीं बोलो। बोल की इकोनॉमी करो तो महान आत्मा बन जाएंगे। ये वर्ष 2024 सब एक रिकॉर्ड बनाएंगे। हर शब्द सुखदाई हो, सोच समझ कर बोलना, आवश्यकता पड़ने पर बोलना। अपने आप को खुद शाबाश देंगे। कुछ मिस्टेक हो जाए तो बाबा को सच बताएंगे। जैसे महान आत्माओं को कहते हैं सत्यवचन महाराज, आपके बोल सदा सत्यवचन, कोई ना कोई प्राप्ति कराने वाले वचन हो। ब्राह्मणों के मुख से कभी किसी को श्रापित करने वाले बोल नहीं निकलने चाहिए। इसलिए युक्ति युक्त बोलो, काम का बोलो, बोल की वैल्यू को समझो। शुभ शब्द, सुख देने वाले शब्द बोलो, हंसी मजाक के बोल नहीं बोलो। बोल की इकोनॉमी करो तो महान आत्मा बन जाएंगे। स्लोगन है, यदि श्रीमत का हाथ सदा साथ है तो सारा युग हाथ में हाथ देकर चलते रहेंगे।
यदि श्रीमत का हाथ सदा साथ है तो सारा ही युग हाथ में हाथ देकर चलते रहेंगे। अव्यक्त साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। इसे लाइट के कनेक्शन से बड़ी बड़ी मशीनरी चलती है। आप सब हर कर्म करते कनेक्शन के आधार से स्वयं भी डबल लाइट बन चलते रहो। जहाँ डबल लाइट स्थिति है, वहाँ मेहनत और मुश्किल शब्द समाप्त हो जाता है। जहाँ डबल लाइट स्थिति है, वहाँ मेहनत और मुश्किल शब्द समाप्त हो जाता है। अपनेपन को समाप्त कर ट्रस्टीपन का भाव, ईश्वरीय सेवा की भावना हो तो डबल लाइट बन जाएँगे। अपनेपन को मना, मेरेपन को समाप्त कर ट्रस्टीशिप का भाव होना चाहिए। ईश्वरीय सेवा की भावना हो तो डबल लाइट बन जाएँगे। आज हम अभ्यास करेंगे, मैं महान आत्मा हूँ, मेरा हर बोल सुखदाई हो, वरदानी हो, जिसको भी मिलेंगे उसको भी वरदान देंगे। एकाग्र हो जाएँ अपनी ऊँची स्थिति में। मैं खुश मिजाज, खुश नसीब आत्मा हूँ। अपने मस्तक में खुशियों का स्टार चमकता हुआ देखें। मस्तक सिंहासन पर मैं खुश नसीब आत्मा विराजमान हूँ। मुझे बाबा ने महान आत्मा का सुंदर स्वमान दिया है। मेरा वायदा है, हर बोल महावाक्य होगा, हर बोल शुभ और सुखदाई होगा। कर्म क्षेत्र पर मुझे दुआओं का फरिश्ता बनकर हर आत्मा को बोल से दुआएँ देनी है, संकल्प में भी दुआएँ देनी है। सदा सुखदाई भव, खुश नसीब भव, विजयी भव, सहज योगी भव, कर्म योगी भव, बेफिक्र बादशाह भव, दिल शाह भव। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
आज के ज्ञान मोती में हम जानेंगे ब्राह्मणों में सबसे समझदार कौन है। तो चलिए यह ज्ञान मोती सुनने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।